हेलो एवरीवन, कल हमने Bihar Current Affairs की शुरुआत की थी, जिसमें हमने पहला वाला लेक्चर इससे रिलेटेड देखा था। इस सीरीज़ में हम लोग दिसंबर 2020 से लेके 20 अप्रैल 2022 तक के जितने भी बिहार रिलेटेड Current Affairs है उसको देख रहे हैं। कल वाला लेक्चर अगर आप चैनल पे नए हैं, अगर आपने देखा नहीं है तो आई बटन पे ये डिस्प्ले हो रहा है ऊपर, उसे आप जाके देख सकते हैं। कल हमने most of the current affairs जो पिछले दो तीन महीनों में हुई थी उसको देखा था। आज वाले को उस लेक्चर में उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं। बेसिकली देखिए, मेरा मकसद ये नहीं रहता है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू कराऊं और टाइम स्पैन बढ़ाऊं। यहाँ पे क्या है कि स्लाइड वाइज मैं पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ, जिसमें एक स्लाइड में मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन आपको एक जगह पर मिल रही है। टाइम स्पैन बढ़ा करने से एक स्लाइड से लगभग आप समझिए दस पंद्रह क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट तरीके से। आप उस स्लाइड को ग्रेस्प करने की कोशिश कीजिए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। देखिए, पहला वाला क्वेश्चन क्या है इसमें कि Valmiki National Park is situated in. अब बहुत सिंपल सा ये क्वेश्चन है, आप कहेंगे ये Current Affairs का सवाल तो है नहीं, बट ये बिहार रिलेटेड ज्योग्राफी का सवाल तो है ना। अब इससे देखिए तो ये सिंपल, इसका आंसर आपको पता होगा कि वाल्मीकि नेशनल पार्क जो है वेस्ट चंपारण में है, ठीक। अब इससे क्या है कि रिलेटेड Current Affairs हम देखते हैं। अगर ये तो हमारा जियोग्राफी का पार्ट हो गया, अब Current Affairs में दो तीन चीज़ें इससे रिलेटेड हैं। पहला देखिए कि वाल्मीकि जो टाइगर रिजर्व है उसको सी ए टी एस स्टेटस मिली है। जैसे इस पिछले साल जो टाइगर डे मनाया गया था, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आपके लिए फिर इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई को इंटरनेशनल टाइगर डे मनाया जाता है। तो सी ए टी एस का मतलब होता है कंजर्वेशन एश्योर्ड टाइगर स्टैंडर्ड्स। तो टोटल जितने भी टाइगर रिजर्व्स इंडिया में है उसमें से फोर्टीन टाइगर रिजर्व्स को ये स्टेटस दिया गया है और हमारा जो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व है उसमें से एक है। सी ए टी एस का मतलब क्या होता है कि टाइगर प्रोटेक्शन के लिए क्या है, कुछ बेसिक मापदंड है, तो जितने भी टाइगर रिजर्व्स उसको फॉलो कर रहे हैं उनको ये स्टेटस दिया गया है। अब एक चीज़ यहाँ पे आप और ध्यान में रख सकते हैं कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई इसको इंटरनेशनल टाइगर डे के रूप में मनाया जाता है। इसकी शुरुआत कब से हुई थी, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि दो हज़ार दस में एक टाइगर रेंज कंट्रीज जो थर्टीन है, number of countries which is included in tiger range countries it is thirteen. अब इसमें क्या इनकी मीटिंग हुई थी, इन्होंने इस डेट से टाइगर डे मनाने का वो घोषणा किया। और साथ में एक और टारगेट आप ध्यान में रखेंगे, चूंकि अभी हम दो हज़ार बाईस में हैं, इनका टारगेट था क्या कि टाइगर की जितनी भी पॉपुलेशन है उसको इंटू टू करनी है, मतलब T X two by twenty twenty two. तो ये ध्यान रखेंगे कि दो हज़ार बाईस तक इनको टाइगर का पॉपुलेशन दोगुना करना था, तो दो हज़ार दस से हम ये टाइगर डे उनतीस जुलाई को मना रहे हैं।
अब दूसरा इंपॉर्टेंट current affairs आपके लिए क्या है कि बिहार का पहला तो आपको पता है कि tiger reserve Valmiki tiger reserve है वेस्ट चंपारण में, अब दूसरा कहाँ होने वाला है, तो ये कैमूर डिस्ट्रिक्ट में ओपन होगा। तीसरा current affairs इससे आप देखिए अब क्या कि जो वाल्मीकि नगर टूरिज्म है इसको चार्मिंग चंपारण के नाम से जाना जाएगा। इको टूरिज्म, एग्री टूरिज्म से कनेक्ट करके यहाँ पे क्या है, टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए क्या है कि चार्मिंग चंपारण नाम से इसको प्रमोट किया जाएगा। स्लोगन्स, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के सवाल हमारे BPSC में आती रहती है। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन देखिए, इसमें बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि first ever sports university Bihar will be established in. चार आपको ऑप्शंस दे रखे हैं कि हमारा जो बिहार है इसमें पहला जो स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी होगा किस जिले में खोला जाएगा। तो आंसर आपको पता है राजगीर, नालंदा। बट अब नालंदा और राजगीर से रिलेटेड चीज़ें जो current affairs पिछले एक साल में या स्टैटिक पार्ट जो आ सकते हैं उसको देखेंगे। तो पहला आप ध्यान में रखेंगे कि स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी जो है वो राजगीर में खोली जाएगी। दूसरा क्या, राजगीर में ही आयुर्वेद फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया गया था। और कल वाले current affairs में आपको अगर ध्यान हो तो राजगीर में ही, राजगीर और बोधगया जो दो ऐसे टाउन हैं जिनको green energy efficient town Bihar में सेलेक्ट किया गया है और इंडिया लेवल पे ऐसे पहले दो ये टाउन्स होंगे। फिर राजगीर को जू सफारी, ग्लास ब्रिज के लिए जाना जाता है और अभी आज के डेट में एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन ये बन के उभर रहा है जो राजगीर है। इन्वायरमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखिएगा तो पंत वन्य प्राणी सेंचुरी कहाँ पे है, तो नालंदा में है। कुरियाक हिल्स, गोरा कटोरा लेक और स्प्रिंग्स में आप जाइएगा तो सप्तधारा, सूर्य कुंड, ब्रह्म कुंड, मखदूम कुंड, ये सारे राजगीर में है। जब हम इन्वायरमेंट विहार देखेंगे तो उसमें अलग अलग स्प्रिंग्स है, उसके बारे में पढ़ेंगे। जैसे ये तो राजगीर के हुए, मुंगेर में आप देखेंगे तो लक्ष्मण कुंड आता है, गौमुख कुंड आता है, सीता कुंड, ऋषि कुंड, रामेश्वर कुंड, मतलब डिफरेंट डिफरेंट जो कुंड है वो अलग अलग ज़िले में है, उसको भी देखना जरूरी है क्योंकि स्टैटिक बिहार जीके में ये सवाल आपके लिए आ सकता है किसी भी एग्जाम में, वो बिहार सिक्सटी सेवेंथ हो या CDPO हो, Bihar Daroga हो, BSSC कांस्टेबल, BSSC हो, कांस्टेबल का एग्जाम हो, स्टैटिक बिहार का क्वेश्चन तो जो भी बिहार रिलेटेड एग्जामिनेशन है उसमें आएंगी ही आएंगी। अब एक चीज़ यहाँ पे देखिए, मैंने ये ऑप्शंस आपके सामने रखे थे, नालंदा, पटना, कैमूर, रोहतास। अब देखिए इसमें क्या है, मैंने कल आपको बताया था और आपको पता भी होगा कि बिहार में टोटल नाइन एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन्स है और हर एक डिवीजन में कुछ कुछ डिस्ट्रिक्ट्स आती हैं। अब ये चारों डिस्ट्रिक्ट जो है ये पटना डिवीजन में आती है, प्लस पटना डिवीजन में क्या है, पटना, बक्सर, भोजपुर, कैमूर, रोहतास, पटना और नालंदा, तो इतने सारे डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं। मैंने कल भी बताया था कि डिवीज़न रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है कि इस डिवीज़न में कौन सा डिस्ट्रिक्ट है या कौन सा डिस्ट्रिक्ट नहीं है, तो आप इसको याद रखेंगे।
अब देखिए, अब पटना से पिछले एक डेढ़ सालों में पटना न्यूज़ में रहा है, तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो हम ध्यान में रखेंगे। पहला है कि मैकडोनल्ड गोलंबर पार्क कहाँ पे कंस्ट्रक्ट हुआ या कहाँ पे ओपन हुआ है, तो ये पटना में है। दूसरा, मेडिसिन पार्क कहाँ पे है, तो पटना में। बापू टावर जिसमें father of nation Mahatma Gandhi से रिलेटेड चीज़ें शोकेस होंगी, वो कहाँ पे खुला है, पटना में। फिर साइंस सिटी राजेंद्र नगर के पास जो खुल रही है मोइनुल हक स्टेडियम के पास में, वो एपीजे अब्दुल कलाम के मेमोरी में, वो भी पटना में। फिर एक ये इंपॉर्टेंट current affairs है कि बिहार में देश का पहला शिल्प कला म्यूजियम जो है वो पटना में बनाया जाएगा, क्राफ्ट आर्ट म्यूजियम। तो ये आप स्टार मार्क करके इंपॉर्टेंट करेंगे कि देखिए जो भी चीज़ें बिहार में एट अ नेशनल लेवल में पहली बार हो रहा है वो इंपॉर्टेंट बनता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। प्लस छोटी छोटी चीज़ें जैसे मैकडॉल गोलंबा पार्क हुआ, मेडिसिन पार्क हुआ, बापू टावर हुआ, ये सब चीज़ चीज़ तो है ही, बट ये इंपॉर्टेंट ज़्यादा है as compare to this one. अब देखिए Patna high court, Patna high court अगर आप रैंकिंग वाइज देखेंगे तो ये फिफ्थ नंबर पे अभी आया। क्यों? क्योंकि सबसे पहला गुजरात हाई कोर्ट जो था उसने अपनी जो प्रोसीडिंग्स है, कोर्ट की जो लाइव प्रोसीडिंग्स होती है, उसको यूट्यूब पे स्ट्रीम किया था। तो इस क्रम में पटना हाई कोर्ट जो है वो पांचवें नंबर पे देश में है। तो देखिए BPSC बार बार कहना है कि वो स्टैटिक पोर्शन को बहुत ज़्यादा फोकस करता है, डेटा पूछ लेगा, डेट पूछ लेगा और कितने नंबर पे है, तो पटना हाई कोर्ट पांचवें नंबर पे। पहला था गुजरात हाई कोर्ट, उसके बाद आप देखेंगे तो कर्नाटका, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और पटना जो है ये पांचवें नंबर पे। अब हाई कोर्ट की बात आई तो आपको दो चीज़ें ध्यान में रखनी है। एक तो पॉलिटी वाले सेक्शन से आपको दिमाग में रखना ही है कि हाई कोर्ट से रिलेटेड जो प्रोविजंस हैं, आर्टिकल्स हैं, वो चीज़ें ध्यान में रखनी है, प्लस जीके रिलेटेड भी। अब जैसे देखिए, आप गुजरात हाई कोर्ट है, मोस्ट ऑफ the students के दिमाग में रहता है क्या कि जो हाई कोर्ट होगा किसी स्टेट का वो उसके कैपिटल सिटी में होगा। तो गुजरात का तो गांधीनगर हाई, आपको अगर पूछे कि प्रिंसिपल सीट कहाँ पे है गुजरात हाई कोर्ट की, तो मेजॉरिटी में अगर जो बच्चे जिन्होंने सही से नहीं देखा या जो एस्पिरेंट्स जिन्होंने सही से नहीं देखा है वो गांधीनगर अगर ऑप्शन में हो तो टिक करेंगे ही करेंगे। एग्जाम प्रेशर में उस समय एक हमारा जो दिमाग लॉजिकली सोचता है उस समय की जो प्रेशर में है वो है कि कैपिटल सिटी में होगा, बट नहीं, गुजरात का जो प्रिंसिपल, गुजरात हाई कोर्ट का जो प्रिंसिपल सीट है वो अहमदाबाद में है, नॉट गांधीनगर, ये आप ध्यान में रखेंगे। फिर उसी तरीके से मध्य प्रदेश का आप सोचेंगे भोपाल, बट वो भोपाल नहीं है, मध्य प्रदेश का प्रिंसिपल सीट जबलपुर में है, ये आप ध्यान में रखेंगे। जो मुख्य जो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट है वो जबलपुर में है। साथ में दो उसके बेंचेज है वो इंदौर और ग्वालियर में है। खंडपीठ जो हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स है जो संविधान पढ़ते हैं तो खंडपीठ जो है वो इंदौर और ग्वालियर में है। फिर उसी तरीके से उड़ीसा का आप कहेंगे भुवनेश्वर, नहीं कटक में। Orissa high court is situated at Cuttack. Karnataka high court इसकी कैपिटल सिटी में है, ये बेंगलोर में है। प्लस इसके दो बेंचेज है उसको आप ध्यान में रखेंगे, हुबली धारवाड़ और गुलबर्ग, ये दो जगह इसके बेंच एस्टेब्लिश्ड हैं। अब देखिए ये बहुत थोड़ा पुराना है, एक, एक डेढ़ साल पहले का है। India's first dolphin research centre कहाँ पे, वो भी पटना में ही होगा। बट इंपॉर्टेंट है कि इंडियाज फर्स्ट है तो मे बी वो पूछ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि एक साल पुराना है तो current affairs दो साल पुराना है तो पूछेंगे नहीं, क्योंकि फर्स्ट था तो वो पूछ सकते हैं। अब देखिए, अब जो बिहार का मखाना है उसकी ब्रांडिंग मिथिला मखाना के रूप में की जाएगी और तब उसको प्रमोट किया जाएगा। आप जानते होंगे अगर एज पर स्टैट्स बिहार जो है मखाना का इंडिया प्रोडक्शन का 85% मखाना हमारे बिहार में ही प्रोड्यूस होता है। तो इसकी ब्रांडिंग और इसको प्रमोट करने के लिए, ट्रेड के लिए इसको इसकी ब्रांडिंग मिथिला मखाना के रूप में होगी। प्लस अब देखिए, इस अब ट्रेड की बात आई तो जीआई टैक्स की बात करते हैं। एक शॉर्ट्स मैंने अपलोड किया है, उसको आप जाके जरूर देखें। जितने भी जीआई टैक्स हैं उस शॉर्ट्स में आपको मेंशन्ड है ताकि वो आपको याद आ जाए। पूछ सकता है कि which of the following product, इनमें से कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है, ये एग्रीकल्चर हो या हैंडीक्राफ्ट हो या फूड स्टफ है जिनको जीआई टैग मिला है या नहीं मिला है। जीआई रजिस्ट्री जो है वो चेन्नई में है, वो ध्यान में रखेंगे। अब देखिए, बिहार गवर्नमेंट को परफॉर्मेंस के लिए स्कॉच अवार्ड मिला है। अब स्कॉच अवार्ड गवर्नेंस के लिए तो मिला है, गुड गवर्नेंस के लिए, लेकिन किस चीज़ के लिए मिला है? Land record management, Bihan app कल मैंने आपको बताया था, Bihar horticulture, agriculture, natural resource management या आईसीडीएस सर्विसेज या आरटीपीएस के लिए। तो स्कॉच अवार्ड जो मिला है वो आरटीपीएस के लिए, right to public service act जो 2011 में आई थी, जिसके बाद जो अब जितने भी सर्टिफिकेट्स जैसे बर्थ सर्टिफिकेट हुआ, इनकम सर्टिफिकेट हुआ, इसके लिए जो अप्लाई करने में अब आपको सहूलियत हो रही है, जो आप कह सकते हैं कि गुड गवर्नेंस के माध्यम से आपको सिटीजन सेंट्रिक गवर्नेंस जो हो रहा है, जिसके तहत आप घर बैठे इन सर्टिफिकेट्स के के लिए अप्लाई कर सकते हैं और एक विधिवत जो टाइम है विद इन टाइम वो आपको मिल जाता है। तो इसके लिए बिहार को स्कॉच अवार्ड दिया गया। तो आप ध्यान में रखेंगे कि बिहार को स्कॉच अवार्ड आरटीपीएस के लिए मिला है और ये एक्ट कब आया था? 2011 में। अब एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, गुड गवर्नेंस से ध्यान में आप रखेंगे कि गुड गवर्नेंस डे जो है वो 25 दिसंबर को मनाया जाता है और किनके बर्थ एनिवर्सरी पे, तो अटल बिहारी वाजपेयी।
फिर यहाँ पे एक पॉलिटी का सवाल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है, बिल्कुल आता है कि बिहार पंचायती राज एक्ट जो है वो कौन से ईयर में फॉर्मुलेट हुआ था या इनएक्ट हुआ था, तो 2006 में। अब देखिए इससे अगर हम चाहें इस स्लाइड से तो लगभग चार पांच सवाल निकाल सकते हैं। पहला, स्कॉच अवार्ड किस चीज़ के लिए मिला, दूसरा आरटीपीएस एक्ट जो है वो किस ईयर में आया, गुड गवर्नेंस डे कब मनाया जाता है, बिहार पंचायती राज एक्ट कब मनाया जाता है, कब उसका जो एक्ट है वो किस ईयर में आया था। तो चार पांच सवाल निकल सकते हैं। बट इस स्लाइड को अगर आप ध्यान से एक बार देखेंगे तो कुछ दिमाग में आएगा, फिर इसको रिवीजन करेंगे तो बैठ जाएगा। अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि नेशनल लेवल पे ये ऐसा चीज़ हुआ है कि पूरे भारत में बिहार का एक डिस्ट्रिक्ट है जिसमें हर एक ग्राम पंचायत में लाइब्रेरीज खुल गई खुल गई है। लिटरेसी, लो लिटरेसी को इन्हेंस करने के लिए, ताकि हमारी किसी डिस्ट्रिक्ट की लिटरेसी बढ़ाई जाए। पूर्णिया, अगर आप पूर्णिया को हमारे मैप पे देखेंगे तो ईस्टर्न बिहार के वेस्ट बंगाल साइड से जो डिस्ट्रिक्ट है पूर्णिया, और ये एक बिहार में nine out of nine division एक डिवीज़न भी है। इसमें क्या है, पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में जितने भी ग्राम पंचायत हैं सब में लाइब्रेरीज एस्टैब्लिश कर दी गई हैं। तो ये क्वेश्चन है कि which is the first district in our country that has libraries in all gram panchayats. ऐसा कौन सा जिला है पूरे भारत में जिसके हर एक ग्राम पंचायत में लाइब्रेरीज खोल दी गई हैं? तो ये पूर्णिया जिला है, आप ध्यान में रखेंगे। वहाँ के डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने एक अभियान चलाया था जिसके तहत, जिसका नाम है किताब दान अभियान, कितान टाइपिंग एरर है, किताब दान अभियान। उसमें लोगों से को प्रमो, आप कह सकते हैं मोटिवेट किया गया कि वो बुक्स दान करें, और उसके बाद लगभग दो सौ सैंतीस, दो सौ तीस रूरल ग्राम पंचायत प्लस सात नगर परिषद में लाइब्रेरीज इस्टेब्लिश की गई है। मैंने ये पहले भी आपको बताया कि पूर्णिया आउट ऑफ नाइन डिवीजन एक डिवीजन है। हाँ, इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप ध्यान में रखेंगे कि पूर्णिया डिवीज़न जो है इसमें कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स आते हैं, तो पूर्णिया, अररिया, किशनगंज, कटिहार, ये चारों ईस्टर्न डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं इधर के, वो पूर्णिया डिवीज़न में आते हैं। इस लेक्चर में इतना ही। जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें कुछ स्टैटिक फिर से हम देखेंगे, साथ में जो इम्पोर्टेंट current affairs हैं 2020 के दिसंबर से लेके अप्रैल तक 2021, उसको उसमें कवर करेंगे। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आप चैनल पे नए हैं और यहाँ तक देख लिया है आपने हमारे चैनल के इस वीडियो को, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाएं ताकि आपको इंपॉर्टेंट current affairs और साथ में अच्छे अच्छे videos different Bihar polity, history, economy, geography plus अलग जनरल नॉलेज की चीज़ें हैं वो इस पे चैनल पे रेगुलर अपडेट की जाएंगी। Thank you, all the best, keep hustling.